कुछ ऐसी पोजीशंस हैं जो कि आपकी सेक्स लाइफ को बहुत बेटर करती हैं, लेकिन उनका ज्ञान ना होना कहीं ना कहीं दिक्कत देता है। अगर आपकी भी शादी को कुछ साल हो गए हैं तो ये पोजीशंस डेफिनेटली यूज़ करें, इससे आपकी बॉडी भी रिलैक्स होगी और आपका करने में जो स्पाइस है, जो मज़ा है, वो भी इंक्रीज होगा। हाय, मैं हूँ Dr Neha Mehta। मैं पिछले दस सालों से प्रैक्टिस कर रही हूँ और मैं देती हूँ आपको ईजी सेक्स हेल्थ सॉल्यूशंस। तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं ज़रूर सब्सक्राइब कर लो, इस वीडियो को पूरा अंत तक देखो। अगर आपकी शादी हो गई है ना तो ये वीडियो तो बिल्कुल मिस करने वाली नहीं है, क्योंकि कुछ ऐसी पोजीशंस जिनका ज्ञान आपको है नहीं उसके बारे में बताना है ज़रूरी। इसलिए बने रहें और पूरा अंत तक इस वीडियो को देखें, सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। तो चलिए हम बात कर रहे थे पोजीशंस की। अगर मैं आज आपसे बोलूं कि लिखो ऐसी कौन सी पोजीशंस जिसके बारे में आपको पता है, तो मोस्ट कॉमनली लोग बात करते हैं मिशनरी की, काउगर्ल या स्पूनिंग की बात कर लेंगे, सिक्स नाइन पोजीशन सबको पता है तो उसके बारे में आप बात करने लगेंगे। लेकिन इसके अलावा भी ऐसी पोजीशंस हैं जो कि बहुत आसान हैं और इंडियन Couples उसे ट्राई कर सकते हैं, स्पेशली थर्टी फोर्टीज़ की उम्र में, क्योंकि ऐसा टाइम है जब बच्चा आपका एक बच्चा हो गया है, दूसरा भी होना है, तो वो मिड टाइम पे कैसी पोजीशन जो आप आसानी से यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले नंबर पे रखेंगे sitting position. Sitting position usually अगर आप इस चार्ट में देख पाएँ तो बैठ के आप इसे ट्राई कर सकते हैं, जिसके लिए आपको स्टूल या चेयर की रिक्वायरमेंट हो सकती है। तो sitting position is very comfortable position जिसे आप यूज़ कर सकते हैं, स्पेशली थर्टी फोर्टीज़ में, क्योंकि तब आपको बॉडी पे बहुत ज़्यादा प्रेशर या जोर या जॉइंट पेन वाला सिचुएशन नहीं पहुंचता है। तो this is very good. दूसरे नंबर पे हम रख लेंगे साइड लाइंग पोजीशन, जिसे हम स्पूनिंग का एक प्रो वर्जन भी कहते हैं, जिसमें मेल बैक में है, फीमेल फ्रंट में है। तो स्पूनिंग या साइड लाइंग पोजीशन भी कहीं ना कहीं कंफर्टेबल टू इंसर्ट है और बिसाइड आपका बॉडी वेट क्या है या आपका हाइट क्या है या आप के बॉडी में कहीं पेन है या स्पाइनल इश्यूज हैं, तो भी आप इस पोजीशन को आराम से लेट के ट्राई कर सकते हैं। थर्ड नंबर पे रखते हैं द क्रॉस पोजीशन. ये भी बहुत आसान है, एक डब्ल्यू जैसा क्रॉस बन जाता है, बहुत ईजी है। इसमें भी आपको कोई बहुत ज़्यादा पिलोज या बॉडी को बहुत ज़्यादा पेन करने की ज़रूरत नहीं है। हस्बैंड और वाइफ दोनों कोऑर्डिनेशन से इस पोजीशन को डेफिनेटली डेवलप कर सकते हैं। फोर्थ नंबर पे रखेंगे हम डॉगी प्रो पोजीशन। हम डॉग पोजीशन को बहुत ज़्यादा Couples इंजॉय करते हैं या फैंटेसाइज करते हैं। ऐसी पोजीशन जिसमें फीमेल में अपने कंधों को आगे नहीं रखना है, आप उनके हेयर्स पुल करके या जो उनके आर्म्स हैं उसको पीछे की तरफ खींचकर भी आप इसे इंजॉय कर सकते हैं, जैसे हम डॉगी प्रो पोजीशन बोलते हैं। ये पोजीशंस का ज्ञान और इनकी नॉलेज के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि आपको इन पोजीशन को के बारे में पता हो, तभी आप उसे अपने हिसाब से अपने रिलेशनशिप में डाल पाएंगे। ऐसी काफ़ी पोजीशंस हैं जो कि बात करती है कपल की इंटीमेसी को बढ़ाने के लिए, और इसलिए मैंने लिखी थी 69 पोजीशंस जो कि बात करेगी आपकी बेड लाइफ को बेटर करने के लिए। इसको पूरे चार्ट सहित कैसे यूज़ करना है, कहाँ आपकी लेग प्लेसमेंट हो, ये आपको इस ई बुक में मिल जाएगी जो कि हिंदी और इंग्लिश दोनों में है। इसका लिंक मैं आपको दे देती हूँ डिस्क्रिप्शन में, क्योंकि ये एक ऐसा चार्ट है जो हर कपल के पास होना चाहिए। प्लस इसकी कोई डिलीवरी नहीं है, आप फ़ोन में आराम से इसे खोल के पढ़ सकते हैं, इसे प्रैक्टिस कर सकते हैं। So go for it, buy it और अपनी पोजीशन जानो कि मेरे लिए क्या अच्छा है। स्पेशली जब हम थर्टी फोर्टीज़ में कहीं ना कहीं स्पार्क लूज करने लग जाते हैं, अलग अलग पोजीशंस आपको वो लेवल ऑफ इंटीमेसी, वो लव को तेज़ रखती है। आशा करती हूँ मेरी वीडियो आपके डाउट्स को क्लियर कर पाई है। चैनल पे नए हैं ज़रूर सब्सक्राइब कर दो और ऐसी काफ़ी सारी पोजीशंस और उनकी वीडियोस के लिए हमारे साथ कनेक्टेड रहो।